नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम SRIKANT KUMAR, आप देख रहे हैं A2Z Process। आज हम बात करने वाले इस वीडियो में दोस्तों 2022 में Bihar board metric का एग्जाम देने वाले लोग इस वीडियो को जरूर देखें। इस वीडियो में कुछ एक नया अपडेट आया है जो इस वीडियो में हम आपको बतलाने वाला हूं, क्या नया अपडेट आया है उसके बारे में। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करने से पहले मेरे चैनल पर नया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन घंटी को भी प्रेस कर लीजिए ताकि मेरा वीडियो को नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंच पाए। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों यहाँ पे देखिए बताया गया है पेपर कटिंग के अनुसार मैट्रिक परीक्षा में भी जूते मोजे पहनकर जाने की रहेगी अनुमति। यानी कहने के मतलब है कि आप अपना एग्जाम सेंटर में जूता चप्पल कुछ भी पहनकर आप जा सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। और दोस्तों यहाँ पे ये भी बताया गया है परीक्षा केंद्र पर समय से 10 मिनट पहले आपको पहुंचना होगा। अगर आप समय से नहीं पहुंचते हैं तो दोस्तों आपको एग्जाम सेंटर में बैठने भी नहीं दिया जा सकता है। और दोस्तों यहाँ पे क्या-क्या बताया गया है सारा कुछ इस वीडियो में आपको बतलाएंगे, इसलिए इस वीडियो के अंत तक आप जरूर बने। और दोस्तों यहाँ पे देखिए बताया गया है कि मैट्रिक परीक्षा में परीक्षार्थी जूता चप्पल पहनकर जा सकते हैं। बिहार बोर्ड के सचिव ने सभी डीएम को पत्र लिखकर कहा है कि ठंड को देखते हुए इस बार इंटर परीक्षा की तरह मैट्रिक परीक्षा में भी परीक्षार्थियों को जूता मोजा पहनकर परीक्षा देने की अनुमति रहेगी। और यहाँ पे देखिए बताया गया है कि परीक्षा केंद्र पर मोबाइल, ब्लूटूथ, व्हाट्सएप और अन्य इलेक्ट्रॉनिक गैजेट ले जाने पर रोक लगाई गई है। अधिकारियों को परीक्षा में कोरोना संक्रमण से सुरक्षा के एहतियाती उपायों का दृढ़ता से पालन सुनिश्चित कराने का निर्देश दिया है। मालूम हो कि मैट्रिक परीक्षा 17 से 24 फरवरी तक होगी। परीक्षा के शुरू होने से 10 मिनट पहले तक हर हाल में केंद्र पर पहुंचना होगा। इसके बाद पहुंचने वाले को परीक्षा केंद्र में प्रवेश की अनुमति नहीं मिलेगी। यानी कहने के मतलब है कि अगर आप 10 मिनट बाद आते हैं, यानी 10 मिनट आप जो है कि लेट से आते हैं तो दोस्तों यहाँ पे जो है कि आपको एग्जाम सेंटर में बैठने नहीं दिया जाएगा। प्रथम पाली के परीक्षार्थियों को परीक्षा शुरू होने का समय जो है नौ बज के तीस मिनट में, जो आपको 10 मिनट पूर्व यानी आपको पहले पहुंच जाना है, यानी नौ बज के बीस मिनट में जो है कि आपको अपना परीक्षा केंद्र में आपको पहुंच जाना होगा। इसी प्रकार दूसरी पाली का परीक्षा शुरू होने का जो समय है 1:45 में, जो आपको 10 मिनट पूर्व यानी आपको 10 मिनट पहले आपको वहां पे पहुंचना होगा, यानी 1:35 में आपको अपना एग्जाम सेंटर में पहुंच जाना है। अगर आप लेट से जाते हैं तो दोस्तों आपको जो है कि एग्जाम में आपको बैठने नहीं दिया जा सकता है। तो दोस्तों यही एक छोटा सा नोटिफिकेशन को जारी किया गया है। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा और मेरे चैनल पर नए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन घंटी को भी प्रेस कर लीजिएगा।